नमस्ते सवाइबर्स इन्टर करेंगी जबकी बची च्हे टीम्स फ्रीफायर प्रो लीग दोहजार इकिस समर में बचे छे स्थानों के लिए FFC मोड में मुकाबला करेंगी FFC मोड के लिए रिजिस्ट्रेशन एक जून दोहजार इकिस से शुरू होंगे जबकि FFC मैच डे चार जून 2021 के लिए निर्धारित किया गया है FFC के बाद Free Fire इंडिया चैंपियनशिप 2021 स्प्रिंग की टॉप 12 टी में और Free Fire Pro League FFC मोड की टॉप 6 टी में Grand Final में स्पॉट के लिए 6 मैचों में मुकाबला करेंगी मुकाबला बहुत कड़ा है क्योंकि प्रतिष्ठित Grand Final के रूप में 35 लाख रुपे का प्राइस पूल है टॉर्नमेंट के लिए रेजिस्ट्रेशन Free Fire कप इंगेम फीचर के जरीए किया जाएगा क्रिपया पक्का कर लें कि आपका अकाउंट कम से कम 2538 पॉइंट के साथ डाइमंड वन रैंक के साथ साथ कम से कम 40 लेवल का है अगर आप इन शर्तों को पूरा करते हैं तो आप टॉर्नमेंट शुरू होने पर Free Fire Pro League की जानकारी देख पाएंगे Main Lobby के दाइं और FFC आइकन पर टाप करने के बाद FFC मोड की जानकारी मिल सकती है आप यहाँ टॉर्नमेंट की बुनियादी जानकारी देख सकते हैं दाइं और यलो एरो पर टाप करें और आप टॉर्नमेंट का ओवर व्यू देख सकते हैं बैनर पर टाप करके लोबी में जा सकते हैं जहाँ आप इस टॉर्नमेंट की जरूरी जानकारी देख सकते हैं टॉर्नमेंट के बारे में जरूरी जानकारी पाने के लिए उपर की तरफ दाइं कोने पर मौजूद ज्यादा जानकारी पर क्लिक करें यहां आपको मैच की जानकारी, FFC स्कोरिंग, फॉर्माट, FFC के बाद का प्रोग्रेशन, मैच का शेडियूल और टूर्नमेंट के प्राइस पूल के बारे में जानकारी मिलेगी अब बात करते हैं तीम बनाने या जॉइन करने के बारे में टीम बनाने या जॉइन करने के लिए लॉबी में स्कौर्ड पर क्लिक करें अगर आप एक टीम बनाना चाहते हैं तो Create बटन पर क्लिक करें उसके बाद Registration फॉर्म में बताए गए डेटा को भरें आप Join बटन पर क्लिक करके Team Join भी कर सकते हैं और फ्रेंड या अप्लिकेशन लिस्ट में से टीम जॉइन करने के लिए रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। सफलता पूर्वक रेजिस्टर होने वाली हर टीम को निर्धारिक समय के दौरान इस्तमाल करने के लिए आठ टिकेट मिलेंगे। मैच मेकिंग 4 जून 2021 को भारतिय समय के हिसाब से शाम 4 बजे से होगी। इस तै समय के बाद इस्तमाल ना किये गए सभी टिकेट अमान ये हो जाएंगे। चुने गए मेंबर्स के साथ सफलता पूरवक टीम बनाने के बाद आप तै समय पर फ्री फायर प्रो लीग की लॉबी में स्टार्ट गेम पर क्लिक करके मैच शुरू कर सकते हैं। उसके बाद टीम मेट को चार प्लेयर का स्कौर्ड बनाने के लिए इन्विटेशन दें। अगर रेजिस्टर किये गए मेंबर्स के हिसाब से आपका स्कौर्ड अधूरा है या इसमें ऐसे खिलाडी शामिल हैं जो आपकी एफफसी टीम में रेजिस्टर नहीं हैं तो आप मैच शुरू नहीं कर पाएंगे। फ्री फायर प्रो लीग के एफफसी क्वालिफायर के बारे में बस इतना ही। ज्यादा जानकारी के लिए क्रिपया ई-स्पोर्ट सोशल मीडिया पेजों पर जाएं और ओफिशल रूल बुक देखें। सभी सवाइवर्स को शुब काम ना आएं।